Good morning students, today we will start our third chapter that is aldehyde, ketones and carboxylic acid. Students, before starting this chapter, we need to know that what is aldehyde, what is ketones and what is carboxylic acid. Students, इस chapter को start करने से पहले हम लोगों को ये जाने की ज़रत है कि aldehyde क्या होता है, ketones क्या होता है और carboxylic acid क्या होता है. तो one common, ये आप देख रहे हैं, ये aldehydes एक compound है, एक ketones एक compound है, and carboxylic acids जो है वो एक compound है. तो one common group is present in these compounds, एक common group जो होता है, वो present होता है इन तीनों compounds में, ठीक है, aldehydes में भी, ketones में भी, and carboxylic acid में भी. ठीक है, तो देखें मैंने यहां क्या रिखा हुआ है, aldehydes, ketones, and carboxylic acids contain a carbonyl groups. क्या है, aldehydes, ketones, and carboxylic acids contain a carbonyl group. ये तीनों जो है, वो कौन से group को contain करते हैं, carbonyl group. जैसा मैंने अभी आप लोगों को बताया, कि एक common group होता है, जो कि इन तीनों में present रहता है, तो वो common group कौन सा है, carbonyl group है. therefore, these are collectively called as carbonyl compounds. इसी लिए, इनको collectively जो है, वो हम लोग क्या बोल सकते हैं, कि ये कैसे compounds है, ये carbonyl compounds है. तो इसमें हम लोगों ने ये क्या जाना, कि ये compounds है, तीनों, aldehyde, ketones, and carboxylic acid, जो कि carbonyl groups को contain कर रहे हैं, therefore, जिसके कारण कि ये, इनको collectively जो है, वो क्या बोला जा रहा है, कि ये carbonyl compounds है, ठीक है? तो students, this chapter is very important for the final examination of class 12, ये बहुत important chapter है, और marks scoring chapter है, इसमें बहुत सारे name reaction है, लगभग आपके 15 name reactions है, जो आप लोगों को study करना है, तो चलिए, अब हम लोग आज से ये chapter स्टार्ट कर रहे हैं, तो अब सबसे first है कि what is aldehyde, ठीक है? ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ये, जो है, ये compounds जो है, वो contain कर रहे है, किस group को contain कर रहे है, कार्बोनिल ग्रूप, कार्बोनिल ग्रूप मिन्स क्या? देखे, CO, ठीक है? CO जो होता है, इसी को बोला जाता है, ये क्या है आपके? कार्बोनिल ग्रूप है, तो aldehydes, अब हम लोग आते हैं, अपने first topic में, तो first aldehydes क्या होता है? aldehydes contain at least one hydrogen atom, attached to the carbon carbon atom, aldehydes जो है, वो क्या contain करते हैं? कम से कम उसमें एक hydrogen atom होता है, जो कि attached होता है to the carbon carbon atom, और वो किस से attach होता है? कार्बोनिल ग्रूप है, तो सबसे first देखिए इसमें क्या हम लोग जानते हैं, first देखिए, यहाँ पर मैंने structure बनाया है, ये क्या है? ये आपके कार्बोनिल ग्रूप है, तो कार्बोनिल ग्रूप में होता क्या है? It is, its carbon atom is, ये जो इसका carbon atom है, it is SP2 hybridized, ये कैसे होते हैं? ये SP2 hybridized होते हैं, और its angle is, इसका angle जो होता है, वो कितना का होता है? 120 degree का होता है, ये आपके कार्बोनिल ग्रूप है, ठीक है? और इसी कार्बोनिल ग्रूप में, अगर हम aldehyde के लिए बोले, तो अगर इस कार्बोनिल ग्रूप में, अगर ये मेरा कार्बोनिल ग्रूप है, ठीक है? और इसमें अगर एक hydrogen atom, जैसा यहां लिख्या होया statement में, कि aldehyde contain at least one hydrogen atom, इसमें अगर और वो attached होगा किस से? कार्बोनिल carbon atom से, तो अगर इस CO में, अगर हम one hydrogen atom attach कर देते हैं, तो it is called as, ये क्या हो गया? it is called as aldehyde, इनको क्या बूला जाएगा, ये क्या है? ये aldehyde है, ठीक है? अब इसी से related हम लोग कुछ compounds का formation करते हैं, ठीक है? अब कार्बोनिल ग्रूप का formation मिन्स क्या? कि अगर हम इस side H को attach कर रहे हैं, तो इस side हम कुछ other group जो attach करेंगे, जैसे कि अगर ह ठीक है? एच सी एच ओ, ठीक है? एच सी एच ओ, मिन्स मैंने दोनों साइड में H attach किया, लेकिन ये attach जो है, ये जो CHO जो है, ये तो क्या है? ये फंक्शनल ग्रूप है, किसका? अलडी हाइट का, और उसमें हम लोग एक और हाइडोजन अटाच कर दिये, तो ये एक compound का formation हो गया, और this is called as formaldehyde, इनको हम लोग कौन सा compound बोल सकते हैं, ये कौन सा है formaldehyde, ठीक है? अब हम अगर दूसरा लेते हैं, इसमें फिर मैंने लिया एक कार्बोनिल ग्रूप, ठीक है? इसमें ये hydrogen ये तो attach रहेगा ही, क्योंकि ये functional group है, और इस sign मैंने ये attach किया, ये क्या attach किया हम लोग? CS3, ठीक है? ये CS3 attach हुआ, CS3, CSO, means it is acetaldehyde, ठीक है? तो LD हाइट में हम लोगों ने देख लिया कि इसमें क्या है? hydrogen atom, एक at least one hydrogen atom रहेगा ही, जो कि कार्बोनिल ग्रूप से attach रहेगा, तो इसमें हम और भी बहुत से related, और भी example इसमें दे सकते हैं, जैसे ये तो formaldehyde हो गया, acetyldehyde हो गया, ठीक है, propionaldehyde हम लोग कर सकते हैं, तो बहुत सारे compounds है, उसका हम लोग formation कर सकते हैं, ठीक है? तो अब हम लोग आते हैं अपने second topic पे, तो ये second topic जो है, ये है कि ketones, what is ketones? ketones क्या होता है? ketones contain two carbon groups, ketones contain two carbon groups attached to the carbon carbon atom, ketones जो है, वो क्या contain करते हैं? दो carbon groups को contain करते हैं, attached to the carbon carbon atom, जो कि किसी attach होता है? carbon carbon atom से, means इसमें भी carbon group तो आपके present रहेंगे ही, ये तो carbon group प्रजेंट रहेंगा ही, लेकिन इसमें ये जो बोल रहा है, ये बोल रहा है कि इसमें contain करेंगे ये दो carbon groups को, ठीक है? तो अगर हम लोग इसमें attach करते हैं, means इस side और इस side, इसमें हम लोग अगर attach करें, तो इस side से अगर हम एक compound attach करें, CH3, और इस side से भी हम लोग attach करें, तो CH3, ठीक है? तो CS3, CO, CS3, ये एक compound का formation हुआ, means दोनों side में है, आप देख रहा हैं, कार्बोनिल ग्रूप के, दोनों sides में हम लोगों ने attach किया, क्या attach किया हम लोगों ने? carbon atoms, carbon groups को attach किया, अब अगर हम लोग इसका और कोई भी example लेना चाहे, तो और कोई example जो है, वो क्या हो सकता है, कि हम लोगों ने इसमें CO लिया, इस side हम लोग CS3 ले रहे हैं, और इस side हम लोग C2H5 ले रहे हैं, ठीक है? तो ये दो compounds का formation हो गया, ये आप लोग देख रहा है, ये अगर हम लोग formation की है, तो इसमें कौन सा compound हम लोग का बन गया, तो इथायल, मिथायल, ketone बन गया, तो means ketones में carbon groups रहेंगे, दोनों side में present, और carbonyl group तो तीनों compounds में present रहे गा ही, ठीक है? अब हम आते हैं अपने third topic पे, third topic is that is carboxylic acid, carboxylic acid, what is carboxylic acid? पे, carboxylic acid contain a hydroxyl group, carboxylic acid जो है, वो क्या contain करता है? एक hydroxyl group को contain करता है, ठीक है? attached to the carbonil carbon atom, और जो कि किस से attach रहता है? carboxylic acid जो है, वो hydroxyl group को contain करेगा, और वो किस से attach रहता है? attached to the carbonil carbon atom से attach रहेगा, ठीक है? तो यानि कि carboxylic acid में भी हम लोग लेंगे, तो एक carboxylic group हम लोग लेंगे, ठीक है? ये देखिए, मैंने बनाया यहाँ पर, हम लोग carbonil group ले रहे हैं, और इस carboxylic group में क्या होगा? कि इसमें बोला जा रहा है कि इसमें एक hydroxyl group भी attach रहेगा, hydroxyl group means क्या है? इसमें attach रहेगा? OH, ठीक है? तो ये OH attach हुआ, आप लोगों को पता है कि what is the functional group of aldehyde? the functional group of aldehyde is CHO, functional group जो होता है aldehyde का, एक बर मैं आप लोगों को उपर में बता दे रहे हूँ, functional group of aldehyde is functional group aldehyde का क्या होता है? COH, CHO, ठीक है? ये हो गया आपका, CHO, ये aldehyde का functional group ketone, ketone में क्या है? CO and carboxylic acid is COOH, ठीक है? तो ये हो गया आपका, carboxylic acid का functional group, ये हो गया ketone का functional group और ये हो गया aldehyde का functional group तो ketone में हम लोगों ने लिखा है कि carboxylic acid contain a hydroxyl group attached to the carbonyl carbon atom तो यहाँ पर देखें मैंने structure में क्या किया? यहाँ पर हम लोग hydroxyl group attach कर रहे हैं अब इस side जो है, वो हम लोग कोई भी group ले सकते हैं, इसमें हम carbon को भी attach कर सकते हैं या फिर hydrogen को भी attach कर सकते हैं, तो जैसे अगर इस से related हम लोग कोई compound का formation करें तो यह क्या हो जाएगा? COOH, अगर इस side हम लोग H attach कर देते हैं, तो यह क्या form कर देगा? इस formic acid, HCOOH, आप लोगों को पता है, इस इस the formula of formic acid, अगर हम लोग CO और इस side हम लोग CS3 attach कर देते हैं, CS3, COOH, तो इस is acetic acid, यह किसका formation हो गया? तो अब हम लोग students, आप लोगों ने तीनों compound के बारे में जान लिया कि अल्डि हाइट्स क्या है, कि टोंस क्या है, कार्बोगजिलिक एसीड क्या है, और इनसे कैसे formation होता है, और कैसे इनके तीनों के functional group क्या होते हैं, इनसे related हम लोग कौन कौन से compound का formation कर सकते हैं, तो बहुत यूजेज हैं, ठीक है, क्यों यूजेज हैं, कि हमारे day to day life, जितने भी आप लोग देखते हैं, जितने भी fragrance होते हैं, फ्रेक्रेंस हम लोगों को मिलते हैं, या फिर जो भी food industry में भी इनका यूजेज होता है, इनका यूजेज होता है, तो इसलिए ये compounds जो है, जो है, वो बहुत ही important है, और इसलिए हम लोग इनका study करते हैं, क्योंकि हम बहुत से important thing का formation जो होता है, वो इन compounds के कारण ही हो पाता है, ठीक है, तो अब हम लोग, आज हम लोगा ये complete हो गया, कि ये aldehydes क्या है, ketones क्या है, और कार्बगजिलिक क्या है, in next class, we will study about the classification of aldehyde, ket and carboxylic acid, thank you